और झटके में वो बंदा क्या करेगा, ये इस तरह से उठाएगा।
नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। जब भी प्लांट्स को बचाने के लिए या एनिमल्स को नहीं मारे, एनिमल्स खाना छोड़ दे, ये सब मैसेजेस किसी को देने होते हैं तो कैंपेन्स किए जाते हैं, स्लोगन्स लिखे जाते हैं, प्रचार किया जाता है, लोगों से आग्रह किया जाता है कि ये सब नहीं करें। ये सब आम तरीका है। लेकिन जोधपुर में रहने वाला एक आदमी जो जानवर प्रेमी है, जो जानवरों को नहीं मारने का संदेश देना चाहता था, उसने एक ऐसी हरकत की जिससे सभी शॉक्ड है। इस आदमी ने ये बताने के लिए कि जब भी किसी जानवर को हलाल किया जाता है या झटके से काटा जाता है तो उसे कितना दर्द होता है, ये Live video पर बताया अपनी उंगली काट कर। ये आदमी एक कंप्यूटर टीचर है, कंप्यूटर का इंस्टीट्यूट चलाता है। इसका नाम है तुलसीराम शर्मा। तुलसीराम शर्मा शुरू से ही प्लांट्स लगाने का मैसेज देता है, जानवरों को नहीं मारने का मैसेज देता है, लोगों से आग्रह करता है कि वो जानवर और जानवर से जुड़े प्रोडक्ट्स भी छोड़ दें। इस तरह के मैसेजेस वो देता है और इस चीज़ में शुरू से ही इन्वॉल्व है। लेकिन इस बार तुलसीराम शर्मा ने जो किया है वो देखकर सभी हैरान है। इस कंप्यूटर टीचर ने अपनी एक video बनाई जिसमें ये लोगों से आग्रह करता है कि आपको मैं कैसे समझाऊं कि जब जानवरों को काटा जाता है तो उन्हें कितना दर्द होता है। फिर तुलसीराम ने एक टेबल पर अपने राइट हैंड की सबसे छोटी उंगली रखी, उसके ऊपर हाथ फिराया और कहा कि सपोज कीजिए, मानिए कि ये जानवर की गर्दन है, अब अगर जानवर को हलाल किया जाता है तो कैसे दर्द होता है मैं बताता हूँ। फिर क्या था, तुलसीराम पास में रखा एक छुरा उठाता है और अपनी उंगली को ही चॉप कर देता है। उसकी उंगली दूर जाकर गिरती है और हाथ में से खून टपकने लगता है। लेकिन तुलसीराम बोलना बंद नहीं करता है। वो कटी हुई उंगली के साथ ही बोलता रहता है कि अब इससे ज़्यादा मैं आपको और कैसे समझाऊं। उम्मीद करता हूं कि इस video को देखने के बाद आप लोग जानवरों को काटना, जानवरों को मारना, जानवरों को खाना बंद कर देंगे। ये पहली बार नहीं है जब तुलसीराम ने इस तरह की हरकत की है। ऐसी धमकियां वो शुरुआत से ही देता आया है। उसने अपनी कॉलोनी में 700-800 पेड़ लगाए हैं और कॉलोनी वालों को अक्सर पेड़ उगाने की और पेड़ नहीं काटने की हिदायत देता है। इनफैक्ट कॉलोनी वालों को इसने पेड़ काटने के लिए धमकी भी दे दी कि अगर पेड़ काटोगे तो मैं अपनी सारी उंगलियां काट दूंगा। और इस बार इसने इस video में ही अपनी उंगली काट ली है। लोगों का कहना है कि इसका मेंटल स्टेटस ठीक नहीं है और इसको कोई दिमागी बीमारी है। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को हिंदी में जानने के लिए Subscribe करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।